नमस्कार, capital TV uttar pradesh देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। यूपी में माफिया atiq ahmed का खौफ ऐसा था कि कोई भी उसके सामने अपनी जुबान नहीं खोलता था। हथियारों के बल पर गरीबों की जमीन वो अपने कब्जे में कर लेता और जो भी उसका सामना करने की हिम्मत करता उसको वो जान से मार देता। उसका आतंक चरम पर था। लेकिन कहते हैं कि जितना बड़ा आतंक होता है उतना ही बड़ा उसका अंत भी होता है। एक समय ऐसा आया जब गैंगस्टर से नेता बने atiq ahmed की हत्या कर दी गई और वो हमेशा के लिए मौत की नींद सो गया। अब atiq ahmed और उसके परिवार पर सरकार के शिकंजा कसने के बाद जो उसकी काली कमाई है उसका क्या होगा, ये भी बड़ा सवाल है। बता दें कि atiq ahmed के अरबों की संपत्ति का वारिस मिल गया है। देखिए ये खास रिपोर्ट। माफिया atiq ahmed से गैंगस्टर एक्ट में जब्त की गई अरबों की संपत्ति अब सरकारी खजाने में चली जाएगी। Prayagraj पुलिस ने इसकी कवायद भी शुरू कर दी है। पुलिस अफसरों की टीम गैंगस्टर एक्ट की धारा सोलह और सत्रह के प्रावधानों की समीक्षा कर रही है और जल्द ही atiq ahmed और उसकी पत्नी के नाम पर अर्जित संपत्तियों को सरकारी संपत्ति में दर्ज कर लिया जाएगा। फिर उन सभी प्रॉपर्टी पर सरकार का अधिकार होगा। पुलिस ने अतीक और उसकी पत्नी के नाम पर अब तक तीन अरब पैंतालीस करोड़ सैतालीस हजार की प्रॉपर्टी को जब्त किया है। बता दें कि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार बनने के बाद पूरे प्रदेश में माफिया और भू माफियाओं के खिलाफ विशेष अभियान चलाया गया था। इसका सबसे बड़ा असर Prayagraj में रहा। Prayagraj में माफिया atiq ahmed की अपराध से अर्जित करीब बीस बड़ी संपत्तियों को गैंगस्टर की धारा चौदह एक के तहत कुर्क किया गया था। इसमें कुछ जमीनें और प्लॉट atiq ahmed के नाम पर खरीदे गए थे तो कुछ अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन के नाम पर। घुमनगंज थाने में दर्ज गैंगस्टर के मुकदमे में पुलिस ने खोज खोज कर करीब बीस बड़ी संपत्तियों को पिछले छह सालों में कुर्क किया था, जिसकी कीमत सरकारी रेट के हिसाब से तीन अरब पैंतालीस करोड़ सैतालीस लाख होती है। खबर यह है कि अब इन प्रॉपर्टीज को सरकार के अधीन किया जा सकता है, जिसके लिए पुलिस अफसरों और राजस्व विभाग में कई दौर की मीटिंग हो चुकी है। बता दें कि गैंगस्टर एक्ट के मुकदमा दर्ज होने के बाद पुलिस मजिस्ट्रेट के आदेश पर गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के तहत आरोपी की उन संपत्तियों को कुर्क करती है जिसे आरोपी ने अपराध करके बनाया हो या कोई चीज खरीदी हो। गैंगस्टर एक्ट की धारा सोलह और सत्रह में ऐसा प्रावधान है कि समय अवधि के अंदर आरोपी की तरफ से अगर जब्त संपत्तियों की खरीद फरोख्त का ब्यौरा नहीं दिया जाता है तो उन संपत्तियों को सरकार के अधीन कर दिया जाता है।
तो देखा आपने कि atiq ahmed की अरबों की संपत्ति का वारिस मिल गया है और बहुत जल्द ये संपत्ति सरकार के अधीन हो जाएगी। गौरतलब है कि माफिया atiq ahmed की बेशकीमती जमीन अब सरकार के अधीन होने से सरकार को एक बड़ा फायदा होगा। इस जमीनों पर सरकार गरीबों के लिए आवास योजना या फिर जनता के लाभ के लिए दूसरी योजनाओं को शुरू कर सकती है, जिससे आम आदमी को फायदा मिलेगा। इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए capital tv uttar pradesh और हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।